गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं देवांश रिपोर्ट पेश करने जा रहा हूँ आज के मैच की MI vs CSK। क्या बेहतरीन मैच था, अभी तक के IPL इतिहास का सबसे रोमांचक मैच। टॉस जीता मुंबई ने, पहले बल्लेबाजी का फैसला लिया और बहुत अच्छी शुरुआत तो नहीं रही। क्विंटन डिकॉक और रोहित शर्मा ओपनिंग करने उतरे, थोड़ा सा स्लॉगिंग शुरू की। क्विंटन डिकॉक तो अच्छी फॉर्म में है ही, वो जान, आप जानते हैं कि वो समय ज़रूर नहीं लेते एकदम। और रोहित शर्मा ने भी थोड़ी कुछ शॉट्स लगाए, पर रोहित शर्मा की आज पारी ज़्यादा देर तक नहीं चली और बहुत जल्द वो आउट हो गए। और किंग्स इलेवन पंजाब शुरुआत से ही मैच में अपना पकड़ बनाने लगा और उनका इंटेंट और कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा था। भले वो टेबल में बॉटम पर थे, पर जिस तरह वो खेल रहे थे उनकी लड़ाई बहुत अच्छी लग रही थी। दूसरी तरफ से क्विंटन डिकॉक का अटैक जारी था, तो ये एक पंजाब के लिए बहुत बड़ा सरदर्द था। पर दूसरी तरफ से जब विकेट मिला था सूर्य कुमार यादव के, फिर उसके बाद हार्दिक पांड्या उतरे तो उनका भी विकेट मिला, तो उस वजह से जो है किंग्स इलेवन पंजाब को काफ़ी बूस्ट मिला। हालांकि क्विंटन डिकॉक का अटैक प्रॉपर जारी था, तो उस वजह से जो है मुंबई इंडियंस गेम में बना हुआ था, वो गेम से बाहर नहीं हो रहा था। कृणाल पांड्या और क्विंटन डिकॉक ने बहुत ही कम समय में अट्ठावन रन की साझेदारी की सात आठ ओवर में। पर जब कृणाल पांड्या आउट हुए तो उनके बाद थोड़ी देर में क्विंटन डिकॉक भी आउट हो गए और वहाँ से मैच मुंबई से दूर जाने लगा। पर पोलार्ड का जो धमाका था वो अभी होना बाकी था और पोलार्ड ने आ, अंत में कूल्टर नाइल्स के साथ मिल के बेहतरीन साझेदारी की। बारह गेंदों में चौंतीस रन पे पोलार्ड नाबाद रहे और बारह गेंदों में चौबीस रन पे कूल्टर डी नाइल नाबाद रहे। और मुंबई इंडियंस ने बोर्ड पे एक सौ छिहत्तर रन का बड़ा स्कोर, विशाल स्कोर लगा दिया था। काफ़ी तारीफ़ करूँगा कि मुंबई इंडियंस का जो लोअर मिडल ऑर्डर है वो भी काफ़ी मजबूत है और इस स्कोर पे वो ऐसा उनको लगा कि शायद जीत जाएंगे, पर आज का मैच तो अलग ही था। शुरुआत अच्छी रही किंग्स इलेवन पंजाब की, दोनों ओपनर उनके हैं ही और ये बेस्ट ओपनिंग कॉम्बिनेशन है इस IPL का। के एल राहुल का आज इंटेंट थोड़ा सा अटैकिंग था, जो देख के बहुत अच्छा लगा। फाइनली उन्होंने अपना इंटेंट अटैकिंग मोड पे चेंज किया और शुरुआत से ही किंग्स इलेवन पंजाब को एक एडवांटेज दिया। हालांकि ज़्यादा समय नहीं लगा और मयंक अग्रवाल आउट हुए, उनको आउट किया स्टार गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने। जी हाँ, वो भी एक अच्छी फॉर्म में आ चुके हैं। अच्छा हुआ लॉकडाउन हो गया, क्रिकेट नहीं हुआ, क्योंकि उनकी फॉर्म जा चुकी थी और उनको समय मिला। फिर बल्लेबाजी करने आए क्रिस गेल, उन्होंने धुआंधार चौबीस रन बनाए और उनके साथ दूसरी तरफ से के एल राहुल तो अटैक कर रहे थे। और जब ये दोनों खेल रहे थे, क्रीज पे थे, तो ऐसा लगा था कि आज का मैच पंजाब आसानी से जीत सकता है, पर मैच में ट्विस्ट होना बाकी था और बहुत जल्द राहुल चहर ने आउट किया क्रिस गेल को। उसके बाद निकोलस पूरन उतरे। निकोलस पूरन की शॉर्ट पारी बारह गेंदों में चौबीस रन पर क्या बेहतरीन पारी। के एल राहुल के साथ मिलकर उन्होंने पारी को और आगे बढ़ाया और किंग्स इलेवन पंजाब को जीत के और करीब ले गए। हालांकि वो निकोलस पूरन चौबीस रन के स्कोर पे आउट हुए और मैक्सवेल उसके बाद शून्य पे आउट हो गए। वहाँ से मैच दूर खींचने लगा, पर दूसरी तरफ से के एल राहुल का संघर्ष जारी था, पर के एल राहुल भी आउट हो गए, उनको जसप्रीत बुमराह ने बोल्ड मारा। तो वहाँ से मैच फिर लगा कि आज पंजाब नहीं जीत पाएगा और हमेशा की तरह लड़के हार जाएगा, पर शायद भाग्य में कुछ और ही बता था। और युवा बल्लेबाज दीपक हुडा और क्रिस जॉर्डन ने मैच को अपनी किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ घसीटा और आखिरी ओवर में मात्र नौ रन चाहिए थे और दोनों ने आखिरी ओवर में आठ रन बनाए। तो अब आप समझ सकते हैं कि अगर आखिरी ओवर में नौ रन चाहिए और आठ रन बने तो क्या होने वाला है। जी हाँ, आप लोग एकदम सही समझ रहे हैं। आज के दूसरे मैच का पहला Super Over, हाँ पहला Super Over, क्योंकि इस मैच में एक से ज़्यादा Super Over थे। तो Super Over में जो है शुरुआत करने उतरे पंजाब की तरफ से के एल राहुल और निकोलस पूरन, और पाँच रन ही बना पाए, जसप्रीत बुमराह ने दोनों को आउट किया। उसके बाद फिर मोहम्मद शमी ने पाँच रन डिफेंड किए मुंबई इंडियंस के सामने, वो भी रोहित शर्मा और क्विंटन डिकॉक जैसा बल्लेबाज के सामने। वहाँ पे ऐसा लगा कि कहीं आज किंग्स इलेवन पंजाब जीत ना जाए, क्योंकि वहाँ से मोमेंटम शिफ्ट हो गया। और उसके बाद पहली बल्लेबाजी कर, करनी थी मुंबई इंडियंस को, तो अब की बार उतरे थे पोलार्ड और हार्दिक पंड्या। ज़्यादा रन नहीं बना पाए, केवल ग्यारह रन बना पाए, पर हाँ पोलार्ड ने कुछ एक स्ट्रोक लगा के एटलीस्ट ग्यारह रन का एक फाइटिंग टोटल खड़ा कर दिया। उसके बाद चेस करने से बारह रन दूसरे Super Over में, तो दूसरे Super Over में क्रिस गेल और मयंक अग्रवाल उतरे और उन्होंने मात्र चार गेंदों में मैच को ख़त्म कर दिया। एक छक्का मारा क्रिस गेल ने, एक चौका मारा मयंक अग्रवाल ने। तो इस तरह बीस बीस चालीस ओवर और दो दो Super Over, चवालीस ओवर के बाद इस मैच का फैसला हुआ। ये थे आज की मैच की रिपोर्ट। आपको अच्छी लगी तो लाइक करो, फैमिली में शेयर करो, फ्रेंड्स में, और कमेंट्स में बताओ कि कहाँ पे मुंबई इंडियंस हार गया। और क्रिकेट कीड़ा की सारी अपडेट्स लेने के लिए क्रिकेट कीड़ा को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ और हमारी website W W W dot Cricketkeeda dot in पर रेगुलर विजिट करते रहिए।